हलो गाइस, वेलकम टो चीवाइस, मैंने में जाविश मेटी, इस वीडियो में हम एक अप्रेल 2020 के दा हिंदू एट्वल अनलेश से शुरू करते हैं पहला जो आटीकल है हो हमारा स्टेट अप स्टेप अप citizens must not hide their travel or contact history as authorities deal with the pandemic देखो, citizens को कभी भी अपनी जो travel or contact history है, वो चुपानी नहीं चाहिए क्योंकि इस समय जो हमारे सामने समश्या है, सिफ contact tracing से ही और testing से ही यह दूर हो सकती है और उसके बावजूद भी देखा जा रहा है कि citizens जो है, वो contact चुपा रहे हैं, जिनको भी जो भार से आए हैं, जो positive लोगों के contact में आए हैं, वो सब जो है यहाँ पर अपनी history चुपा रहे हैं क्योंकि जब with any big crisis, जब भी कोई big crisis आता है, तो उसके साथ great responsibility आती है, जिम्मेदार ही आती है, किसकी सरकार की भी और लोगों की भी इस pandemic के समय में, जो की एक-एक समय के सेक्णियां पर बहुत कीमती है और जिस समय परस्टनल हाईजीन स्टेंडर्ड्स, फिजिकल डिस्टेंस मेंटेन करना और states और सेंटर को जो है educate facilities प्रवाइड करवानी चाहिए, ताकि बीमार लोगों का testing और treatment हो सके यह भी जरूरी है कि इनके साथ-साथ एक word है उस पर focus किया जाए, वो है जिम्मेदारी हर public health emergency में, community को यह समझना चाहिए कि यहाँ पर जो आप ordinary जो response दिखाते हो, daily जो आप करते हो, उससे ज़्यादा आपको extraordinary काम करना पड़ेगा इस समय इस वज़े से ही epidemic disease act के provisions invoke किये गए, जिस act के अंदर कई सारी power सरकार को दी गई state police already जो lockdown conditions को violate कर रहे हैं, उनको सिखा रही है अपने अंदाज में और जो quarantine को violate कर रहे हैं, उनको भी जो है action लिया जा रहा है तो lockdown और quarantine दोन में बहुत फरक है ध्यान रखना, lockdown में अपन है और quarantine में जो positive लोग आए हैं जिनकी contact history है या फिर जो symptom दिखा रहे हैं वो है strongest weapon तो lockdown और quarantine में जो फरक है वो आपको अभी clear हो गया होगा है कि lockdown में अपन सब हैं, चाहिए वो positive हो चाहिए और negative link quarantine उस आत्मी को अलग रख दिया जाता है, जो virus से symptom दिखा रहा है या symptom दिखा सकता है तो इसको अब अच्छे से कहना नहीं चाहिए, nicely जो तरीके से कह रहे थे वो समय गया अब कड़क शब्दों में जिम्मेदारी का जो भाव है वो लोगों के मन में लाना चाहिए क्योंकि authorities को inform करना जरूरी है कि आप कहां कहां गए और quarantine में आपको रहना जरूरी है even if asymptatic symptom नहीं भी आये तो भी आपको रहना पड़ेगा 14 दिन तक आपको रहना पड़ेगा, 14 दिन में आपको अब कभी भी symptom दिखा सकते हैं और भी protocols आपको follow करने पड़ेगे क्योंकि health authorities को जब आप बताओगे तब भी सब कुछ होएगा और जिन्दगी और मोत के सवाल जिन्दगी और मोत के बीच का यह एक action होगा individuals अगर खुद volunteering अपनी मर्जी से information देंगे तो केंदर सरकार और राजी सरकारों को cluster जो cases आए हैं जैसे कि अभी तबलीगी जमात conference में आएं उनको solve करने में मदद मिलेगी एक sport से दूसरे cases में जाने में मदद मिलेगी spread जो है आप देखोगे कि हुआ यह जो conference हुई थी जिसमें कुछ लोगों की तो जान चली गई और कुछ लोग जो है positive में आएं तो इससे एक नक्षा जो है management जो है वो पूर्टरी के से change हो गया है एक conference जिसकी बात हुई यह 13 March के हुई थी और Sunday के lockdown से एक सफता पहले तो कई केट्री से लोग आये थे और जब conference खतम हुई तो वो चले गए घर लेकिन जो कुछ Indonesian nations थे जो निजामुद्दीन में थे वो positive आये थे तो कुल मिला के state को अब धंक से काम करना पड़ेगा इन लोगों को समालना पड़ेगा hotspot containment strategy जो है वो अपना दी गई है कि यहां यहां hotspot है यहां यहां बीमारी जो है फैल सकती है और आने वाले कुछ दिनों में जो लोग यह जो पंदरा सो लोग जो conference में थे जो अब जगे जगे चले गए हैं इनको समालना ज़रूरी है इसके लिए इनके context हमको ढूंडने पड़ेंगे यह जो जो यहां पे conference ने अटेंड किया था जो जो लोग इस conference में मुझूद थे कहा जा रहा है हाजारों में संक्या में लोग मुझूद थे तो उन सब को यहां पे देखना पड़ेगा हाँके context को trace करना पड़ेगा और must still be done इसको करना ही पड़ेगा कुछ states ने तो जो है कह दिया है कि participants से cooperation नहीं आ रहा close contact से cooperation नहीं आ रहा मतलब वो जाते हैं पूस्ताज करते हैं तो डंक से जबाब नहीं आता तो बतकिस्मती से यह जो चीजे हैं यह हमारी testing strategy और contact tracing को बिल्कुल fail कर देती है जो already एक बहुत बड़ा task है और जिसका disastrous consequences देखने को मिलेगा already हम contact trace नहीं कर सकते चाए वो कोई भी हो लोग जो अपनी information देने से मना करते हैं तो दिल्ली में जो conference हुई उनको खुद को आके अपनी health authorities को आके engage करना पड़ेगा खुद को test करवाना पड़ेगा quarantine में तय समय तक रहना पड़ेगा क्योंकि pandemic के time पे जो की men और women को एक बूरा समय भी दिखाती हैं और उनके अंदर की जो गुण है qualities हैं वो भी बाहर निकल के आते हैं इनसान की सच्चा ही क्या है आज कोई भी लीडर जो होता है उसका सबसे बड़ी quality उसकी क्या ताकत है क्या capability है यह तब दिखाई देती है जब challenge हो तो हमारे देश के जो police officer है जो doctor है और जो bureaucrats है और जो पूरा परसासन है उनकी capability आपको नजर आ रही है कहीं जगे बहुत अच्छा perform कर रहे है कहीं जगे बहुत बुरा perform कर रहे है जो मजदूरों के साथ विवार किया गया वो एक बुरी घटरा थी और इसलिए यह line कही गई है कि जब ऐसे pandemic साते हैं तो कुछ लोग ऐसे भी हैं सीधे सीधे अपने आसपास महले वा लोग तो कुल मिला के कुछ लोगों की quality नजर आते है और कुछ लोगों का बुरा बरताव नजर आता है कुछ लोग जो है जनता करफ्यू के दिन भी बाहर निकल के भीड में आके जो है तालिया बजाने लग गए थे और एक देखा गया कि एक जगे के जो डिस्टिक में डिस्ट्रेट थे उस सब भीड बना के जो है यह सब कर रहे थे तो यहाँ पर लोगों को समनना चाहिए कि यह जो बिमारी है यह हमारी दुश्मन है और उसके according है हमको काम करना चाहिए एन आई ओन कंटेंडमेंट टन वेलफेर इसमें तमिल नाडू के जो मुख्यमंत्री है वे बिसिकली इलप पाड़ी के पलम स्वामी यह किस बता रहे हैं कि किस तरीके से जो है इननोंने अपने राज्य में काम किया और किस तरीके से इनों ने जो ग्रेंज हैं वो बटवा हैं किस तरीके से यह लैब खुलवा रहे हैं और जब पहला केस आ गया था तब ही इनोंने इंटेनेशनल जो फ्लाइट समबंद कर दीती और इन चेन्ने के से नहीं बलकि कहीं से भी एकर कोई फॉरेंट नेशनल ला रहा है तो इन्होंने ट्रेस कर रहा है उसको शुरू कर दिया था और करीब 43,537 लोगों को यह कवरंटाइन में रखे हैं और 28 दिन तक के कवरंटाइन में रखेंगे तो तमिलाडू सरकार ने वही काम किया जो किंद्र सरकार कह रहे हैं लेकिन बहुत तेजी से बहुत जल्दी काम किया और डिस्टिक कलेक्टर्स को जो है इन्होंने एंग्यूस के इस आर्टिकल में बात हो रही है कि किस तरीके से साउथ कोरिया में बाहर के लोगों ने आंके कोविन नाइटिन फैला दिया एडान में जो बिजनिसमें थे और चायना गई थे और जब अपस आई तो उन्होंने फैला दिया बाकी कंट्रीज में भी कुछ इस तरह की हालत है तो एक जो यहां पर हमारा जो ग्लोबलाइजेशन था हमारी जो इस्थिती थी कि हम पहले इतने सालों में आगे भड़े ग्लोबलाइजेशन भड़ा और अब सोशल डिस्टैंसिंग की वज़े से जो स्टिग्मा है वो कर जाएं और कई तरह की चीज़ें तो इसके कई रिस्क जो है मैं आपको बता चुका हूं ओल्रेडी वीकर लेटर देको ओलम्पिक जो है पॉस्पोन हो चुका है और जरूरी था हेल्थ प्रायरेटी जो है वो हमेशा उपर रहनी चाहिए अभी इस टाइम तो है पैंडेम अगर बहुत तेजी से फैलता है तो यह के विडिल क्लास ही नहीं है जिसको एफेक्ट होगा इंडे के पास इंपवरिज्ट मिलियंस हैं लाखो करोडों की संख्या में ऐसे लोग हैं जो की इस मुसीबत से जूज रहे होंगे जो हमारा जो प्रिविलेज़ इंडियन है जो जो ऐसा जो हमारे ऐसी लोग हैं जिनको काफी कंफर्ट मिला हुआ है जो रिच जो क्लास है जो अपर क्लास है वो अभी जिस तरीके से इन्हों नहीं एक तो इनिक्वालिटी जो है क्रियेट की है और देखा जाए तो उसके बाद पैंडेमिक की वज़े से जो इनिक्वालिटी बढ़ गई है तो पूर जो पिपल है उनकी जिन्दगी में और भी कठिनाई आ जाएंगी और जीने की जो संभावनाई है वो घरती चली जाएंगी गवर्मेंट के द्वारा मेजर्स जो अडप्ट किये गए जैसे की वर्क फ्रॉम होम का क्राइब ये हात धूने का जो चाल्चर निक्ल के आया फिजिकल डिस्टैंशिंसिंग का कल्चर निकल के आए और फिर 21 डिय का जो लोकडाउन निकल के आया यह एक तर्बिके से आ इस मुद्दे पे डिवाइड हैं कि यह लोगडाउन के अपसलिटली नेसेसरी था और कैस को इंप्लिमेंट कर सकते थे यह क्लियर होना चाहिए कि लोगडाउन जो है वो केवल अमीर लोगों के लिए मिडल क्लास लोगों के लिए सुरक्षित है जो केवल उनकी रेगुलर इंकम है सेविंग है और उन घरों के लिए है जो की डिस्टेंसिंग की जगह जहां पे हैं आप और मैं जिस घर में रहते ह आप और मैं अपने मम्य पापा से अला गला कमरों में रह सकते हैं हैल्थ इंशुरेंस हमारा होता है पानी 24 गंटे आता है कई जगे नहीं भी आता है लेकिन पानी की एर्रेगुलर सप्लाय तो रहती है लेकिन जो करोडो लोग हैं जो लाखो लोग हैं जिनके घर में पानी तक नहीं आता वो हाथ कैसे दोहेंगे और हाथ तो छोड़ो वो ऐसे लोग जो सलम एरियाज में रहते हैं जोंको खाने को भी कुछ नहीं मिलता वो कैसे रहेंगे लोगडाउन ओर्डर करते समय गवर्णमेंट ने मिलियन्स ओफ वर्कर्स की डेशिट्टूट पिपल की सोची नहीं कि अगर वो घर में रहेंगे करीब ऐसे माइग्रेंट्स जो कि 10 करोड की संक्या बताई जा रही है कैसे रहेंगे बीना काम के डेली वेज वर्कर जो 100 रुपए 200 रुपए मिलते हैं रिक्षा पूलर्स स्ट्रीट वेंडर्स ऐसे हैं जो केवल दिन में इतना कामाते हैं खाने के लिए और अपने फैमिली को खिलाने के लिए क्या गवर्णमेंट ये चाती है रिएलो स्टेशन के पास रहती है जो से हजारों लोग हैं उनके बारे में सरकार ने क्या सुचा वे लोग उनका 911 कोई अकाउंट है ना उर्का कोई पीडी ओ सिस्टम उनका पोई नाम आता है वे प्ने क्ने बीगे क्या खायेंगे और वो भी पैसा हो तब न तो regular cleanness उनके लिए नहीं है कि साब सुतरी जगह पे हो रहे, sanitizer अपनाए social distancing की बात हमने की, self isolation की हमने बात की जो एक कमरे में 10-10 migrant worker रहते हैं 10-10 working class people रहते हैं वो कैसे अलग होएंगे, कैसे quarantine में, कैसे isolation में रहेंगे कैसे वो जो है social distancing अपनाएंगे और इन में तो फैलने के ज़्यादा chances भी है तो जो homeless people हैं, जिनके पास कोई chance नहीं है बसो केवल, रहन बसोरा में, government के जो shelters हैं और चोटी मोटी जो जगह हैं, वहाँ पे रहते हैं वो कैसे infection से बच पाएंगे जेल्स हमारी, bagger home हमारे कैसे रह पाएंगे आसम में जो detention center में बंध है इन में तो infection फैलने के chances ज़्यादा है अगर health system की capacity की बात करें तो इंडिया के अगर investment और public health की बात करो तो यह तो बात हमने पहले भी कर चुके कि बहुत कम पैसा GDP का हम GDP health पे खर्च करते हैं और सरकार ने जो announce किया package उसे पांच जो kilo एक मन्त के लिए free दिया जाएगा additional तीन महीनों के लिए हर मन्त 500 रुपे जो है जंधन योजना में जो women के अकाउंट्स हैं उनको दिया जाएगा और मन्त 500 रुपे उनको जदर दिये जाएगे इस अब अगर हम देखें तो यह कम दिखाए देता कि इतने से क्या होगा माइग्रेंट वर्कर्स अगर आप देखो कि जो बाहर निकले थे वो बाहर निकले क्यों अगर उनको सरकार पे भरोशा होता अगर सरकार ने उनको सुरक्षित पैकेज दे दिया होता सब कुछ उनको अगर उनको लगता कि सरकार आमारे लिए खाना वने वीने का व्यस्ता कर देगी तो निकलते क्यों तो वो निकले क्यों कि मजबूरी थी उनको लगता कि सरकार ने जो है हमारे लिए अभी तक नहीं किया तो most of the official strategies अभी ये है कि citizen पे responsibility डाल दो सरकार पे मच डालो writer कहा रहे हैं कि सरकार ने बहुत कम किया है पिछले महिनों में इसको pandemic को इंडिया को रोकने से पहले कि इंडिया में पहुँचे ही नहीं से पहले कुछ कर दे और health infrastructure पे जो है बहुत कम सरकार ने पैसा लगया है planning operation नहीं किये कि already अगर हम lockdown करते हैं तो migrant workers तो निकलेंगे ही निकलेंगे तो उनकों क्या करें किस तरीके से रोका जाए मैंने जो condition बताई station वाली, bridge वाली, millions of people जो कि beggar home में रहते हैं shelter home में रहते हैं उनका क्या होगा तो कुल मिला के सब कुछ यहां पे बढ़ाना चाहिए cash बढ़ाना चाहिए, PD system बढ़ाना चाहिए पानी वानी पहुचाना चाहिए, cooked food यहां पे पहुचाना चाहिए jails में से जो prisoners से उनको निकालना चाहिए, जो सीवर जो crime कर रहा है, जिन्होंने गंभीर जो अपरात किया है, उनको तो नहीं नमत निकालो पर बाकियों को निकाल दो, और इंडिया को आने वाले समय में जब यह चले जाएगा COVID-19 तो GDP का 3% जो है health services पर हमको देनी पड़ेगी, और free और universal primary, secondary health care पर हमको पास होना चाहिए, कि COVID-19 के समय में कोई भी अगर symptom दिखाई देते हैं किसी भी पेशेंट के तो private hospital में जा सकता है, उसको भगया नहीं जाएगा एक population है हमारी, जो nutritional security work, health insurance globally acceptable standards को follow करती है, काम करती है और कुछ लोग ऐसे हैं जो की unprotected, uncertain वरम में काम करते हैं, पानिंग नहीं होता, sanitation नहीं होता, public health care नहीं होता तो क्या हम post COVID-19, COVID-19 के चलने के जाने के बाद यह सब उठीक कर सकते हैं क्या आप हमारी country को मीकॉल बना सकते हैं यह सब COVID-19 के चले जाने के बाद हमको देखना हो वेलकम देन, स्टिगमाईज नाओ तो बात क्या हो रही है कि विदेशी जो लोग आए शुरू में जब लोगडाउन नहीं हो आता तो उनके साथ शुरू में कैसा बढ़ता हो और अब कैसा बढ़ता हो रहा है एक जगे देखा गया कि इटालियन टूरिस्ट थे उन्होंने चर्च के बगल में जो है अपनी रात मिताई कारण क्योंकि उनको कई जगे जो है रूम नहीं मिला सरकार को लगा कि इन में जो है इंफेक्शन हो सकता है और सरकार ने पहले कह दिया था कि कोई भी फोरणर जो है वो टिके होटल में उनको नहीं लिया जाए इटली फ्रांस और चाइना और इरान से तो खास कर और अगर होटल ऐसा करते हैं तो उनको फिर अकेले में रखा जाए एक और बात और ये कि बिटिश टूरिस्ट थे जो कि केरला में थे आये थे उनको जो है इन शिम्टम दिखे जब उनको पकड़के लेके गए तो वो भाग किया गए पता चला वो पोजिटिव है जब तक को एरपोर्ट पे पहुँच चुके थे फ्लाइट खाली करवाई तब जाके जो है पता लगा तो कई जगे ऐसा देखा जा रहा है कि विदेशियों के साथ जो है बुरा बरताव किया जा रहा है और ये बरताव वैसा है जिस तरीके से एचाइवी और एट्स के साथ होता है एचाइवी एट्स पेशेंट्स के साथ होता है एक घटना है जब HIV और AIDS patients के साथ जो है बहुत बुरा बरताओं किया गया था जिसमें कुछ महिलाओं के जो है यहां पे साथ बहुत बुरा बरताओं किया गया था जब लगता है कि हाँ यह patient है जब पता चलता है तो यह बिल्कुल COVID-19 जो है विदेशियों को और workers को एक तरीके से discrimination की और लेके जा रही है तो करीब करीब अगर हम देखें तो COVID-19 भारत के लिए बहुत बड़ा थ्रीर तो ही लेकिन यहां पे उन लोगों को ऐसे rejection मद्दों की वहां पे लोग डर जाए और आगे जाके हमारे देश में लोटके ही ना है या फिर ऐसा हो कि उनके जिंदगी पर एक mental depression हो ज सखना चाहिए तो लोगों में जो डर है वो ना फैल है और किसी तरीके से stigma तो फैल है नहीं स्टिग्मा मतलब एक धब्बा की हाँ यह तो COVID-19 से जूज रहा था गाइज यह थी हमारी वीडियो थैंक्स वर वोचिंग जहिंद गॉर ग्लैस